तें हम अपने रिसर्छ मेंबर्स को लेकी आएँगे जल्दी बड़ी प्रोकरिजिब और कौन से ट्रेंदिग आइडियास पर आपकी नज़र नेश्ची खबर के चलते लेकिन आपसे पेडलिस्सके जन लेतें इंडिया मार्ट का long का level है 5445, stop loss होगा 5200 और target होगा 5795. दूसरा मारूती में long है, around 8645 entry होगा, जो फोड़ा सा नीचे है current market price से, stop loss होगा 8400 और target होगा 8898. एक और चीज, अम्बुजा cement short के लिए देख सकते हैं, intra-day देख सकते हैं, अगर निफ्टी से weaker, अम्बुजा cement trade कर रहा है तो, एक intra-day, purely intra-day होगा, कि अगर अम्बुजा cement निफ्टी से weaker trade कर रहा है, तो एक negative divergence pattern है, अम्बुजा cement के उपर, जो materialize हो सकता है, दोनो long के stocks जो मैंने बताए हैं, उसमें demand zone है, जो मैंने level दिया हुआ है, और अब higher highs, higher lows भी बना रहे हैं, after a downtrend, इसलिए दोनो long suggest की हैं यहां भी. आपको यहाँ पर दोनो long के मौके लगते हैं, हलाकि आप कहने हैं कि ज़्यादा थेज रेड़ी बाजार में शद नहीं दिखेगी, इंडेक्स स्टॉक स्टॉक स्टाटिजी आपकी, ठीके, आपके ट्रेडिंग आइडियास हमारे साथ शेयर नहीं किये, बताए है कौन से स्टॉक सार्ण? जी से मनें स्टाटिग में कहा था कि बड़ा सा मिटके पर ध्यान रेना चाहिए, तो मिटके इस टॉक आइडियास शेयर करना चाहिए, पहला SGVN रहेगा, इसमें कापी अच्छा एक ब्रेकाउट वोल्यूम एक्टिविटी साथ में हमको देखने को मिला, कल के साथर में इ इसे breakout activity देखने को मिल रहे हैं तो 540 का stop loss रहेगा और 565 का target रहेगा इन दो stocks से लावा मुझे इसा लगता है कि सभी टायर stocks में कापने अच्छा formation देखने को मिल रहा है तो टायर stocks में भी थोड़ा short और medium term के लिए लिहास से खरीदारी के मोगे बनते हैं ओके ठीक है तो आप एस्टीवेन को तो एक order भी मिला जिसके वज़े से आज इसमें एक movement हो सकती है और ठीक है आपके भी बायके trades हैं रतनेश कुणाल बूत्रा भी बनेव हैं उनसे भी बात करते हैं कि वो आज क्या trades ले रहे हैं इंडिस में तो actions हो सकता है कि थोड़ा सा mid-caps और small-caps specific हो सकता है markets में तो दो buy call रहेगी mid-cap end में ज़्यादा emphasis रखूँगा पहला रहे का buy हिमादरी specialty chemicals पे HSCL classical breakout कल भी हमने देखा कि stock अपनी day high पे close यून करके close हुआ था 115-16 के आसपास trade कर रहा है मेरे ऐसा मानना है कि momentum बहुत ही ज़्यादा strong है इस stock में तो मैं buy की सला दूँगा stock पे 120 का target रख सकता है stop loss 113.50 का रख सकते है इस पे और action construction ये भी बहुत ही बढ़िया चार्ट बनता हो नज़रा रहा है एक consolidation से breakout का pattern काफी clear observe हो रहा है चार्ट पे daily time frame पे तो इसको भी बाइस से दिस करूँगा action construction पे 455 का target रख सकते है stop loss 431 कुनाल आज आज आप office में दिखाई दे रहे है हमाई studios में कहा है आप मुंबई में कहीं अपने दफ्तर में या राजस्तान पहुच गए अपने दफ्तर में ओके चलिए यहां आते तो हम रौनक बढ़ जाती थोड़ी studio की और expert जुड़े हैं कुछ भूरा भी हमारे साथ आए उनसे समर्ज़ते हैं वो क्या trade strategy बना रहे हो बाजार पर इस वख कॉन से stocks जो उनके radar पर हैं कुछ गुड़ मॉर्निंग स्वागत आपका इटिना अउस्वादेश वर बताईया आज के लिए stock specific calls आपकी क्या रहेंगी जी हमानसी अपर गुड़ मॉर्निंग तो यू सारे दर्शे को को और सारे पैनलिस को भी वेरी गुड मॉर्निंग वेल ओवरॉल व्यू जो है हमारा वो buy on dips का है इसी के चलते मेरे दो calls है और दोनों ही buy side पर है पहला है पावर में यह stock हमने पिछले दो से तीन दिन पहले डिसकस किया था 2800 के टारगेट के लिए कल का इसका high 2798 का है सो इसे अभी भी hold कर सकते हैं fresh entry ले सकते हैं 3000 के लिए इसे आप fresh entry भी लेना चाहें तो buy कर सकते है 2700 यह आपका stop loss रहेगा जो मेरा तूसरा pick है that is Mahindra CIE हमने stock में बहुत clear breakout देखा है momentum भी इसमें काफी strong है तो यहां पर 435 के upside के लिए आप इसमें fresh entry ले सकते हैं 405 के जो levels है यह आपके लिए आपके लिए stop loss act करेंगे